Funverse Animation में आपका स्वागत है।
चिड़िया बहु के तीन बंदर। चिंकी चिड़िया एक बहुत गरीब परिवार से थी। चिंकी चिड़िया की माँ अक्सर बीमार रहा करती थी। उनके घर में कमाने वाला कोई नहीं था। ऐसे ही एक दिन चिंकी चिड़िया की माँ की तबीयत खराब हो जाती है और घर में अनाज का एक दाना नहीं होता। माँ, तुम्हारी तबीयत बहुत खराब हो गई है, मैं तुम्हें दवाई कैसे दूँ? घर में तो अनाज का एक दाना भी नहीं है। चिंकी बेटा, तू कितना क्यों डर रही है? बस थोड़ी सी तबीयत तो खराब हुई है, सुबह तक ठीक हो जाऊंगी, फिर मैं खुद पहले की तरह काम करने लगूंगी। पर माँ, तुम बीमार हो, तुम्हारा खाना खाना बहुत जरूरी है। पता नहीं मैं कैसी बेटी हूँ, तुम्हारा अच्छे से मैं ख्याल भी नहीं रख पाती और तुम इतनी बीमार होकर भी बाहर काम करने जाती हो और मैं घर में आराम से मुफ्त का बैठकर खाना खाती हूँ। ऐसा मत बोल मेरी बेटी, तू तो इस दुनिया की सबसे अच्छी बेटी है। चिंकी चिड़िया अपनी माँ की हालत देखकर बहुत रोती है और खाने की तलाश में जंगल के बाहर चली जाती है। चिंकी चिड़िया को पता नहीं चलता कि कब वह अपने जंगल से दूसरे जंगल पहुंच गई। जब चिंकी चिड़िया दूसरे जंगल पहुंचकर एक पेड़ पर बैठती है तो वह देखती है कि एक पेड़ पर तीन बंदर बैठे हैं। ये मैं किस जंगल आ गई? यहाँ तो एक भी पक्षी नहीं है और इस पेड़ पर दो दो तीन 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 बंदर है। कहीं ये तीनों बंदर मुझे ना खा जाए। बेचारी चिंकी चिड़िया उन बंदरों को देखकर डर जाती है और वहां से भागने की कोशिश करती है। तभी सबसे बड़ा बंदर चिंकी चिड़िया के सामने आ जाता है और उसकी सुंदरता देखकर उसकी सुंदरता की तारीफ करता है। तुम कितनी सुंदर हो चिड़िया, हम तीनों भाइयों को तुम जैसे ही चिड़िया की जरूरत थी और आखिरकार तुम हमें मिल ही गई। देखो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझे यहाँ से जाने दो, मेरी माँ की तबीयत खराब है। मैं तो सिर्फ यहाँ अनाज लेने आई थी ताकि मैं अपनी माँ का ख्याल रख सकूं और उन्हें खिला सकूं। तो क्या हुआ, हम ना तुम्हारी मदद करेंगे और बदले में तुम्हें हमसे एक वादा करना होगा। पर मैं तो तुम तीनों की बंदर की बात कैसे मान लूं? और क्या पता तुम्हारा काम करने के बाद तुम मुझे खा जाओ। डरो मत, हम बुरे बंदर नहीं हैं, हम तीनों भाई हैं और हमारी शादी की उम्र हो चुकी है, पर हमारी किस्मत में एक चिड़िया लिखी है, पर इस जंगल में कोई चिड़िया नहीं है और तुम पहली वह चिड़िया हो जो इस जंगल में आई हो, इसलिए हम तुम्हारे साथ बुरा सलूक नहीं करेंगे और हमारी जंगल में सिर्फ बहुत सारे बंदर ही हैं। चिंकी चिड़िया को उन तीनों बंदरों की बात पर विश्वास नहीं होता, पर उस समय उसे उन बंदरों की जरूरत थी, इसलिए वे उनकी बात सुनने को तैयार हो जाती है। ठीक है, मैं तुम्हारी बातों पर विश्वास करूंगी और तुम्हारी बातें भी सुनूंगी, पर उससे पहले तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। मेरी माँ बहुत बीमार है, मुझे कुछ अनाज और पैसे चाहिए ताकि मैं अपनी माँ का इलाज करवा सकूं और उनका पेट भर सकूं। हम तुम्हारी मदद करेंगे, तुम्हें जितना अनाज चाहिए हम तुम्हें देंगे। इस पेड़ के सारे फल तुम्हारे हुए और हम तुम्हें पैसे भी देंगे, पर तुम्हें हमसे वादा करना होगा कि तुम हमसे रोज मिलने आओगी। चिंकी चिड़िया के पास उन तीनों बंदर की बात मानने के सिवा और कोई दूसरा रास्ता नहीं बचा था, इसलिए वे उन तीनों बंदरों की बात मान जाती है और बदले में वो तीनों बंदर भी चिंकी चिड़िया को पेड़ पर लगे कुछ फल और पैसे दे देते हैं। साथ ही साथ सबसे बड़ा बंदर अपने सबसे छोटे भाई को चिंकी चिड़िया के साथ उसके जंगल भेजता है ताकि चिंकी चिड़िया उनके साथ धोखा ना कर सके और ना ही कहीं भाग सके। तुम्हारा घर अच्छे जंगल में है, ये जंगल मुझे बहुत पसंद आया और यहाँ कितने सारे पक्षी हैं। हाँ, पर अब तुम्हें मेरे घर आने की जरूरत नहीं है, तुम यहाँ से अपने जंगल वापस चले जाओ। अगर इस जंगल के पक्षी ने तुम्हें देख लिया तो वे सब डर जाएंगे और मुझसे नफरत करेंगे। उन्हें लगेगा कि मैं जानबूझकर एक जानवर को अपने जंगल में लेकर आई हूँ ताकि तुम उन सबको मार सको। अरे फिर तो ये बात बहुत अच्छी है, सब तुमसे डर के रहेंगे और कोई तुम्हारे साथ बदतमीजी नहीं करेगा। और मुझे मेरे बड़े भाई ने जिम्मेदारी सौंपी है तुम्हें घर तक छोड़ने की, ताकि मैं तुम्हारा घर देख सकूं। चिंकी चिड़िया छोटा बंदर को जाने को कहती है, पर छोटा बंदर नहीं जाता। चिंकी चिड़िया को उसके घर तक छोड़ता है तो वहीं दूसरी ओर जंगल में बंदर को देखकर सभी पक्षी अपने अपने घर में छुप जाते हैं। छोटा बंदर के जाने के बाद सभी पक्षी बाहर आते हैं और चिंकी चिड़िया से कहते हैं, चिंकी तुम जानती हो ना इस जंगल में सिर्फ हम पक्षी रहते हैं, तो तुम उस जानवर उस बंदर को इस जंगल में क्यों लेकर आई? जानती हो ना बंदर कितने तेज चालाक होते हैं। अगर उस बंदर ने अपने जंगल से जानवर को बुलाकर हम सबको मार डाला तो? कोयल, तुम्हारे पास दिमाग की कमी है क्या? जानवर जमीन पर चलते हैं, आसमान पर नहीं, और हम पक्षी हैं, हम जमीन और आसमान दोनों जगह रहते हैं। इतनी जल्दी कोई भी जानवर हमें नहीं मार सकता और वह अच्छा जानवर है, उसने मेरी मदद करी है। उस समय जब तुम सब अपने अपने घरों में बैठकर मजे से खाना खा रहे थे, उसने हमारी मदद करी थी। चिंकी चिड़िया कोयल को मुंह तोड़ जवाब देती है। अब इस तरह से कुछ दिन बीत जाते हैं और चिंकी चिड़िया अब हमेशा बंदर के जंगल में जाकर उनसे मिला करती और उनकी मदद से चिंकी चिड़िया की माँ भी ठीक हो जाती है। और ये खुशखबरी चिंकी चिड़िया उन तीनों बंदरों को सुनाती है। मेरे प्यारे तीनों बंदर, मेरी माँ बिल्कुल ठीक हो चुकी है।
अब मैं इसका क्रेडिट तुम तीनों को ही देती हूँ, इसलिए अब तुम मुझसे अपना सारा काम करवा सकते हो। मैं तुम्हारी बात कभी नहीं टालूंगी। ठीक है चिंकी, तो फिर वे समय आ चुका है जब तुम्हें हम तीनों से शादी करनी होगी और हमारे साथ इस जंगल में रहना होगा। क्या मुझे तुम तीनों से शादी करनी होगी? यानी कि मेरे तीन पति होंगे और मुझे तुम्हारे साथ इसी जंगल में रहना होगा? पर इसके लिए मेरी माँ कभी नहीं मानेगी। तुम अपने वादे से पीछे हट रही हो। रही तुम्हारी माँ की बात, तो अपनी माँ को भी यहीं ले आना। हमारी होने वाली सास हमारी बात कभी नहीं टालेगी। तुम पीछे मत हटो। मेरे प्यारे बंदरों, तुम तीनों को मेरी माँ से बात करने की जरूरत नहीं है। हाँ, मैंने आज जो भी कुछ कहा है वह सच है, पर मैं अपनी माँ को खुद मनाऊंगी। बस थोड़ा टाइम दे दो और मुझ पर विश्वास रखो, क्योंकि मैं भी तुम तीनों से बहुत प्यार करती हूँ। तुम तीनों ने मेरी बहुत मदद करी है। माँ मान जाओ ना, वो बंदर बहुत अच्छे हैं और उन्हीं की बदौलत आज तुम सामने खड़ी हो। ठीक है मेरी बच्ची, अगर तू यही चाहती है तो मैं तेरी शादी उन तीनों बंदरों से करवा दूंगी, पर मेरी शर्त है, मैं भी तेरे साथ उन्हीं के जंगल में रहूंगी। ठीक है माँ, तुम मेरे साथ चलना, उनको कोई ऐतराज नहीं होगा, बल्कि वे तीनों तो बहुत खुश होंगे अगर तुम उनके सामने रहोगी। अब हम अपनी नई जिंदगी की शुरुआत करेंगे और नए जंगल में रहेंगे। अब चिंकी चिड़िया अपनी माँ के साथ बंदर के जंगल में चली जाती है। उन तीनों बंदर से शादी कर लेती है। शादी करने के बाद चिंकी चिड़िया उन तीनों बंदरों के साथ रहती है और हंसी खुशी अपनी जिंदगी जीती है। साथ ही उस जंगल के सभी बंदर की बिरादरी के जानवर चिंकी चिड़िया की काफी इज्जत करते हैं। कहानी की शिक्षा हमें यही सिखाती है कि हमें किसी का विश्वास कभी नहीं तोड़ना चाहिए।
That's enough for today. If you like this video, please give a huge thumbs up. And do not forget to like, share and subscribe. Bye bye.